दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं ट्वेंटी क्रॉस फिफ्टी का house plan with car parking. जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे हमारा थंबनेल, और उसी को आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को मैं डिज़ाइन कर रहा हूँ। ये प्लान बहुत ही बेहतरीन है, जहाँ पर आपको car parking, एक शॉप और दो फैमिली के रहने की व्यवस्था मिलती है। वो फैमिली जो भी रहेंगी वो सेपरेट अपना सब कुछ यूज़ करेंगे, जैसे कि अपना लेटरिन, अपना बाथरूम, अपना किचन वगैरह। तो उसी को आज हम डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर car parking भी है ट्वेंटी क्रॉस फिफ्टी में। हमारे सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को मैं डिज़ाइन कर रहा हूँ। तो मैं स्टेप बाय स्टेप इसका ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर डिस्कस करूँगा। आप बने रहें इस वीडियो में लगातार। अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। अगर आपका कोई भी डाउट है आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। मॉडल है ये है ट्वेंटी क्रॉस फिफ्टी का, जैसा कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन बता दिया। ये मॉडल आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे two D live, three D live. तो इसी को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन, बहुत ही बेहतरीन प्लान है, बेहतरीन सा लुक दी है। हालांकि मैं आपको इंटरनली बात बताऊं दोस्तों, ये हमारा ही एक प्लान है, हमारा एक plot पड़ा है और इसी को मैंने डिज़ाइन करना है। तो मैंने अपने रिकॉर्ड, अपने अकॉर्डिंग डिज़ाइन किया है। और एक सब्सक्राइबर थी, उनका भी यही रिक्वायरमेंट था, तो उनके कहने पर भी ये मॉडल डिज़ाइन किया है। तो ये पूरा हम डिस्कस करेंगे। अगर फ्रंट लुक की बात करें, सामने के लुक की बात करें, तो ये इसका सामने का लुक है, ये ग्राउंड फ्लोर का है डोर, और ये एक शॉप है जो मैंने दिया है, आप शटर बीच में लगा सकते हैं। और ये इसका बालकनी है जो कि फर्स्ट फ्लोर पर, ये इसका डिज़ाइन ये पूरा आप देख पा रहे होंगे। फ्रंट से इसका ये रोड निकला है अठारह फीट का, और थ्री साइड क्लोज्ड है, आस पास पीछे आपके घर ही बने होंगे। तो चलो हम डिस्कस करते हैं सबसे पहले इसका ग्राउंड फ्लोर। तो जैसे हम इसके ग्राउंड फ्लोर पर आते हैं, सबसे पहले इसका लुक दिखा देता हूँ जूम करके, आपको मैक्सिमम जूम करता हूँ फ्रंट से, मतलब सामने से आपको कैसा दिखेगा। ये मॉडल आपको सामने से दिखने वाला है। ये इसका मेन डोर है, आप देख पा रहे होंगे, और ऊपर आपका एक जाली लगा हुआ है जिससे वेंटिलेशन की कोई प्रॉब्लम ना हो। ये आपका एक शॉप है जिसमें आपकी डोर और एक विंडो है। तो ये आपका शॉप का डिज़ाइन हो गया पूरा। ये आपका जब यहाँ से घुसेंगे तो आप car parking के लिए स्पेस यहीं होगा। ये आपकी स्टेयर, यहाँ से दोस्तों यहाँ तक की दूरी लगभग अठारह फीट मैंने रखी है, जिसमें कि आपकी car parking बहुत ही आसानी से हो और आपकी स्टेयर्स भी है। इसीलिए मैंने यहाँ पर थ्री, तीन जगह से स्टेयर्स को मोड़ा है दोस्तों, क्योंकि जब स्टेयर्स मुड़ता है तो आपको उसके नीचे काफ़ी गैप मिल जाता है, तो उसके नीचे आपकी जो गाड़ी होगा वो आराम से पार्क हो पाएगी अठारह फीट में। और अगर इसकी बात करें दुकान की, तो ये लगभग बारह बाई दस फीट का है और छः फीट का ये, तो अठारह फीट यहाँ से ये पोर्शन सेपरेट हो जाता है, जिसमें आपकी car parking, एक शॉप और एक लेटरिन बाथरूम। ये दोस्तों एक लेटरिन बाथरूम है और स्टेयर, तो ये सेपरेट हो जाता है। इसके बाद जो आपका बचता है थर्टी टू फीट में, टोटल फिफ्टी फीट है, मैं अप्रॉक्स राउंड फिगर लेकर चल रहा हूँ। इसके बाद तो ये थर्टी टू फीट है, जिसमें कि मैंने सबसे पहले एक ये बनाया है दोस्तों किचन और ये एक रूम। मैं यहाँ दो फैमिली की जो बात कर रहा था, बात करता हूँ, तो अगर इस रूम में एक फैमिली रहती है तो उसके लिए ये आपका किचन होगा, ये होगा उसका लेटरिन बाथरूम।
तो ये 16 फीट में टोटल डिज़ाइन किया है मैंने लगभग, ये सिक्सटीन फीट में और सिक्सटीन फीट में पीछे, जिसमें एक बेडरूम है आपका और ये आपका लेटरिन बाथरूम और ये आपका इसके लिए किचन। इस बेडरूम में अगर कोई फैमिली रहती है तो उसके लिए ये किचन डिज़ाइन किया, ये लेटरिन बाथरूम है। टोटल थर्टी टू फीट बचा था, जिसमें कि आपका सिक्सटीन फीट में ये है। आप अगर चाहते हैं तो ये लगभग ग्यारह फीट का रूम निकाल लेंगे, दस फीट तो इधर ही रहेगा, ग्यारह बाई दस का ये रूम और छः फीट में आपका ये किचन निकल आएगा। इसके बाद अगर हम पीछे की बात करें लास्ट फ्लोर की, इधर सॉरी लास्ट में, तो ये भी बिल्कुल सेम है, ग्यारह बाई दस का बेडरूम निकलेगा, ये आपका एक लेटरिन बाथरूम पाँच फीट का निकलेगा और साइड में ये किचन आपका खूब बड़ा सा इस वाले पोर्शन में रहेगा। और आप सबसे पीछे एक देख पा रहे होंगे ये आपका कुछ डिज़ाइन चल बना है। ये दोस्तों मैंने ऊपर वेंटिलेशन के लिए पीछे जगह छोड़ रखी है। आप जब छत बनवाएंगे, इसका रूफ डालेंगे तो वहाँ पर जाल जो लगता है वो लगवाएंगे, जिससे वेंटिलेशन की आपको पीछे में प्रॉब्लम ना हो। ऊपर जाल से आपकी आसानी से इस रूम में भी रोशनी जाएगी और ये वेंटिलेशन आपका किचन का भी प्रॉपर वेंटिलेशन हो पाएगा। इसलिए आप इस कोने में जाल ज़रूर रखवाएं, जिससे आपको अगर वेंटिलेशन देना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इस वाले रूम की बात करें तो आप यहाँ पर जो स्पेस आप देख रहे हैं, अगर छत पे बनवाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे एक जाल रखवा दें तो आपका ऊपर से भी वेंटिलेशन होगा, अन्यथा आपका फ्रंट से ही इतना सारा गेट है, आपका सामने रोशनी वगैरह पहुँचती रहेगी। तो ये ट्वेंटी क्रॉस फिफ्टी का बेस्ट डिज़ाइन मुझे लगा। अगर आप रेंट पर भी देना चाहते हैं तो ये पोर्शन पूरा एक बंदा रहेगा रेंट पर और ये पोर्शन ये यूज करेगा, जिसके लिए सेपरेट लेटरिन बाथरूम ये है और किचन ये है, ये रूम है। और इसके लिए पीछे वाले बंदे के लिए ये इसका सेपरेट लेटरिन बाथरूम और किचन है, ये इसका वेंटिलेशन है और ये car parking, ये डोर, ये शॉप। तो ये पूरा ग्राउंड फ्लोर दोस्तों मैंने डिज़ाइन किया। हालांकि जो हमारा रिक्वायरमेंट है, मैं यहाँ पर एक बड़ा सा अपना ऑफिस और कंप्यूटर सेंटर खोलना चाहता हूँ, तो मैं फिलहाल नीचे ये कुछ भी डिज़ाइन नहीं कराने वाला हूँ। बट अगर आप बनवाना आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। तो अब हम इसका अगर फर्स्ट फ्लोर की बात करें तो फर्स्ट फ्लोर भी दोस्तों बिल्कुल सेम टू सेम डिज़ाइन किया है, क्योंकि इससे बेस्ट लुक मुझे और बेस्ट डिज़ाइन नहीं लगा। हालांकि जो आपका दुकान था वो मैंने हटा दिया, ये बालकनी आपका बेहतरीन सा लगेगा, आपका ओपन स्पेस मिलेगा। अगर आप चाहते हैं एक रूम और डिज़ाइन करना तो यहाँ पर ये स्टेयर्स है, यहाँ पर आप एक रूम ऐसा डिज़ाइन करवा सकते हैं, ये आपका एक ओपन स्पेस बना रहेगा जिसमें कोई भी प्रॉब्लम ना हो। वो एक ऐसा रूम डिज़ाइन कराएं जिससे आप वहाँ से अंदर से यहाँ तक आ सकें। तो बस ये इसका फ्रंट लुक है, डिज़ाइन है दोस्तों। ये मैंने एक विंडो दिया बड़ा सा और ये बालकनी है जो आप देख पा रहे होंगे। अब हम बात करते हैं लास्ट फ्लोर की, तो ये इसका लास्ट फ्लोर है जो कि मैंने डिज़ाइन किया है। यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ऊपर से नीचे तक डिज़ाइन किया है और ये रेलिंग बना दिया है चारों तरफ। ये देखिए मैंने जो दोस्तों जाल की बात कर रहा थी, ये जाल लगाया और छत आपका बिल्कुल ऐसा रहेगा बहुत ही प्रॉपर तरीके से। तो
हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आपका कोई भी रिक्वायर्ड मॉडल है तो हमें कमेंट करें, हम आपको उस मॉडल को क्रिएट करेंगे।
हालांकि मैं सभी मॉडल क्रिएट नहीं कर पाता हूं क्योंकि टाइम का बहुत ही अभाव है, तो प्लीज़ आप वेट करें, मैं जल्द ही जल्द किसी न किसी का एक रैंडम मॉडल पिक करता हूं और उसे इसके बाद आप सभी के लोगों के बीच में लेकर आता हूं। तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा है हमें कमेंट करके सजेस्ट ज़रूर करें, और अगर कोई भी कमी रहेगी तो आप हमें सजेशन दे सकते हैं कि आप इस मॉडल को ऐसा डिज़ाइन करें या आप ऐसा डिस्कस करें। तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप ज़रूर से ज़रूर small house plan को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप हमारे इस वीडियो को फेसबुक पर वॉच कर रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे फेसबुक पर भी शेयर करें और हमारे पेज को फॉलो कर लें। Thanks for watching.